Hello everyone, welcome back to my YouTube channel कैसे हैं आप सब, आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज की जो मेरे वीडियो है, वो एक requested वीडियो है I hope आप सबको बहुत ही ज़ादा पसंद आएगी तो आज की जो मेरे वीडियो है, वो है अपने चैनल को कैसे सर्चिंग में लाया जाए ठीक है? अपने वीडियो को कैसे सर्च में लाया जाए कैसे अपने चैनल को नमबर वन सर्चिंग में लाया जाए तो अगर आप अपने वीडियो को या अपने चैनल को सर्च लिष्ट में लाना चाते हैं तो मेरे वीडियो को लाश तक जरूर देखें अगर लाश तक आप मेरी वीडियो को वाच करते हैं तो आप अपने चैनल को सर्चिंग लिष्ट में आराम से ला सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने एक न्यू चैनल क्रियेट किया है इसरार वेस्टीज के नाम से जिसमें बस एक सब्सक्राइबर है और मेरा नंबर वन सर्चिंग पे है ठीक है क्यों है इसका भी रीजन है आप अगर चैनल बनाएं तो एक यूनिक चैनल है तो क्या सर्च में हमारा चैनल आएगा कभी नहीं आएगा तो आप ऐसा चैनल बनाएं कि आपका सर्च में आ सके कुछ ऐसा यूनिक नेम से अपना चैनल क्रियेट करें सेकेंड मैं आपको एक सेटिंग भी बताऊंगा कैसे आप अपने सेटिंग को करें कि आपका स सبस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब कर लें और बिल बटन जरूर दबा देता कि हमारे हर वीडियो के ना उटिफिकेशन आको मिलती रहा है तो चले वीडियों श्टार्ट करते हैं हाँ तो वीडियों शटार्ट करते हैं सबसे intraVIS पहले तो आपको कुछ सेटिंग से मिलेंगी very寡़ें यह आपको लॉस वाले जो सेटिंग है यह लाज्ट से आपका थट नंबर ऊपर की तरफ का आइकोन बना है इस पर आपको क्लिक करना है द करने की बाद हमारे पास चार औप संस आते हैं में चार आइकोन है जैनेरल आप no Windows time cut key word open open option तो आपको keyword में डालना क्या है Keyword में आपके Channel का नाम डालना है जैसे पहले तो आपका अगर में आपके Channel का नाम जो भी हो इसके आगे हैस लगा दो उसको एक साथ में लिख दो फिर उसको डीवाइड कर दो फिर सब्राइद कर दो तीक है मेरा भी आप सर्च करेंगे इसरार आफिस चैनल के तो सबसे पहले आएगा ठीक है और अगर आप जिस आप अगर वीडियों जिस कटेगरी की वीडियों आप अपलोड करते हैं जिस टॉपिक की उस टॉपिक की केवर्ड इस केवर्ड में डाल सकते हो आप ठीक है जैसे आप टेक से करते हो कुक से करते हो या स्कीन केर से करते हैं तो उसी से रिलेटेड आपके वर्ड इसमें डाल सकते हैं ठीक है तो अपने चैनल को सर्चिंग लेश्ट में लाने के लिए सबसे पहले आपको यही काम करना होगा